नमस्कार जी, मैं आज एक बहुत बड़ा ऐलान करने जा रहा हूं। जैसा कि सबको पता है कि आम आदमी पार्टी सच्चे दिल से ईमानदार पार्टी है। आम आदमी पार्टी एक एंटी करप्शन आंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आम आदमी पार्टी की दिल्ली और पंजाब की सरकारें तहे दिल से ईमानदार सरकारें हैं। हम एक पैसे की भी हेराफेरी बर्दाश्त नहीं करेंगे। जब मैं पंजाब में चुनाव प्रचार करता था, गांव-गांव जाता था, कस्बों में जाता था, तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उम्मीद देखता था। लोगों की आंखों में एक उम्मीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें भ्रष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा। जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया, तब भी मुझे अरविंद केजरीवाल जी ने कहा था कि भगवंत जो मर्जी हो जाए, हमने भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करना। मैंने उनको वचन दिया था कि एक पैसे की भी हेराफेरी बर्दाश्त बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे वो अपने हों हेराफेरी करने वाले, चाहे बेगाने हों। इसी सिलसिले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का, पंजाब सरकार का कैबिनेट मंत्री अपने डिपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फरोख्त में से एक परसेंट कमीशन मांग रहा था। तो मैंने उसको गंभीरता से लिया। ये मामला सिर्फ मेरे पास ही है, मीडिया के पास इसकी कोई जानकारी नहीं है, विरोधियों के पास इसकी कोई जानकारी नहीं है। मैं चाहता तो इसको दबा सकता था। अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोड़ों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझ पर यकीन किया। तो मैं अपनी पार्टी की जो विचारधारा है उसके भी खिलाफ होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूं। उस मंत्री का नाम है डॉक्टर विजय सिंगला, जो कि सेहत मंत्री पंजाब में कैबिनेट में थे। जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुनाह कबूल भी किया। तो हम चाहे अपने हों चाहे बेगाने हों, जीरो टॉलरेंस है हमारी रिश्वतखोरी के खिलाफ। मैं सबको कहना चाहता हूं कि अब सिस्टम बदल गया है। चाहे आप अफसर हो, चाहे पंजाब में किसी राजनीतिक पद पर हो, चाहे विपक्ष में हो, चाहे सरकार में हो, अब सिस्टम बदल गया है। अब एक रुपए की भी हेराफेरी नहीं चलेगी। हम एक परसेंट लोगों का एक परसेंट पैसा भी बचाएंगे, लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे।
और ये इतिहास में दूसरी बार हो रहा है, पचहत्तर साल इतिहास हो गया देश का, आज़ादी को बाद पचहत्तर साल हो गए, ये दूसरी बार हो रहा है इतिहास में। पहले 2015 में अरविंद केजरीवाल जी ने अपने फूड सप्लाई मिनिस्टर को पाँच छः लाख रुपया ऑडियो पर मांगते हुए उसी ऑडियो को सुनकर उनको मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया और केस सीबीआई को दिया। और आज पंजाब सरकार ये फैसला लेने जा रही है। कुछ विपक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि जी देखो, दो महीने में ही भगवंत मान की सरकार में एक करप्ट मंत्री पकड़ा गया। मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि उस पर एक्शन भी मैं ही ले रहा हूं। इससे पहले कई मुख्यमंत्रियों ने ये कबूल किया था कि मेरे मंत्रिमंडल में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से जुड़े हुए हैं और करप्शन करते हैं, लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन आम आदमी पार्टी कट्टर ईमानदार पार्टी है। हम अपने मंत्री पर सख्त एक्शन ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी, पुलिस को उसके खिलाफ कार्रवाई करने के निर्देश भी दे रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में, जिनके दिमाग में ये धारणा है कि ये करप्शन का ताना बाना बहुत बड़ा है, ये टूट नहीं पाएगा, ये करप्शन ऐसी चलती रहेगी। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। अगर नीयत सच्ची हो सब कुछ हो सकता है। अरविंद केजरीवाल जैसे भारत मां के सपूत हों, जिन्होंने पार्टी ही एंटी करप्शन मूवमेंट से निकलकर बनाई, और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन परस्त सिपाही हों, तो ये देश बदल सकता है। भगत सिंह जी को ये कभी भी चिंता नहीं थी आज़ादी कैसे आएगी, उनको चिंता ये थी कि आज़ादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा, कहीं फिर तो नहीं लूट मचेगी। लेकिन हम भगत सिंह के सपनों की आज़ादी को घर घर तक पहुंचाने के लिए वचनबद्ध हैं। इसी सिलसिले में हमने ये एक्शन लिया है। मैं फिर दोबारा कहना चाहता हूं, भ्रष्टाचारियों को जो देश को लूट रहे हैं, जो गरीबों का हक मार रहे हैं, कि जितने मर्जी इकट्ठे कर लो पैसे, हीरे, मोती, मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती, सब कुछ यहीं रह जाएगा। तो करप्शन फ्री कंट्री बनाना अरविंद केजरीवाल जी का सपना है और देश को आगे बढ़ाना उनके सभी हजारों लाखों की गिनती में सिपाहियों का सपना है। इनकलाब जिंदाबाद।